सलमान खान एक ऐसा नाम जिनकी मूवीज़ ना हंड्रेड से वन फिफ्टी करोड़ भी कमा ले, उसके बाद भी भाई उसको फ्लॉप बोल दिया जाता है। जैसे कि अभी पीछे रेस थ्री आई थी, वो 150 करोड़ तक गई थी, तो उसको लोगों ने कहीं भी हिट नहीं कहा या एवरेज या फ्लॉप ही उसको कहा गया। और नॉर्मली अगर देखा जाए वैसे अगर किसी हीरो की सौ डेढ़ सौ करोड़ तक पहुंच जाए मूवी तो उसको हिट ही कहा जाता है, क्योंकि देखो इनके स्टारडम से ही ना जो फर्स्ट वीक है ना उसमें मूवी बहुत अच्छा अर्न कर लेती है। बाकी उसके बाद डिपेंड करता है कि कंटेंट, अगर कंटेंट अच्छा है तो वो साढ़े तीन सौ करोड़ चार सौ करोड़ तक पहुँच जाती है, लेकिन अगर कंटेंट अच्छा नहीं है तो उसकी अर्निंग वहीं मतलब रुक जाती है एक तरीके से, और थोड़ी बहुत ही आगे बढ़ती है और तभी वो 150 करोड़ या 200 करोड़ के आसपास रुक जाती है। अब वैसे ही इनकी मूवी आ रही है kisi ka bhai kisi ki jaan, इसी के साथ एक और बंगाली मूवी Chengiz भी रिलीज हो रही है। दोनों की advance booking के बारे में बात करेंगे। क्या Chengiz इसको कहीं भी मतलब बोलते हैं ना कि वन टू वन फाइट दे पा रही है? तो अगर बात करें इनकी advance booking की, तो kisi ka bhai kisi ki jaan ने ना अभी तक वन लाख या वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक के टिकट सोल्ड कर दिए हैं। अगर आप इसको कन्वर्ट करो कि कितनी अर्निंग, सो वही तीन से चार करोड़ के आसपास की अर्निंग। देखो सलमान खान के नाम के हिसाब से ये नंबर काफ़ी कम है। इस मूवी में उन्होंने बहुत ज़्यादा जान लगाई हुई है, मतलब इतने गाने, आठ गाने हैं भाई इस मूवी में, और इस मूवी को अच्छे खासे लेवल पे प्रमोट किया जा रहा है। आईपीएल में भी इसको प्रमोट किया जा रहा है, छोटे बच्चों के साथ चिट चैट वगैरह दिखाई जा रही है सलमान खान की। और भी मतलब यूट्यूब पे इनके जो चैनल है सलमान खान फिल्म, उस पर डेली वीडियोस पोस्ट हो रही हैं, कभी कोई डायलॉग्स की, कभी कुछ, मतलब ये अपनी तरफ से पूरा जोर लगा रहे हैं। और मतलब इसकी जो कास्ट है वहाँ से भी आपको समझ में आएगा कि काफ़ी इंटेलिजेंटली मतलब कास्ट को सिलेक्ट किया गया है हर पोर्शन से, चाहे पंजाबी इंडस्ट्री हो या फिर बोलते साउथ की इंडस्ट्री हो, हर तरफ से मतलब लोगों को लिया गया है ताकि हर कोई मतलब इस मूवी से कनेक्ट कर सके। और वहीं अगर देखा जाए ना कि अगर किसी मूवी की तीन चार करोड़ के आसपास की अगर हो जाए advance booking, तो उसके हिसाब से फर्स्ट कलेक्शन मतलब बीस करोड़ के आसपास की कमाई कर सकती है ये मूवी। ये थोड़ा सा कम इसीलिए भी है क्योंकि सलमान खान की जो पिछली दो मूवीज़ थी ना उसको उतनी प्रेज नहीं मिली, चाहे रेस थ्री हो या फिर राधे हो, दोनों मूवीज़ को उतनी ज़्यादा प्रेज नहीं मिली। इसी के कारण से थोड़ा सा डर है भी है इस मूवी के लिए। लेकिन अगर ये बीस करोड़ भी फर्स्ट डे पे कमा लेती है और अगर इसका कंटेंट अच्छा होता है तो ये मूवी की अर्निंग बढ़ती जाएगी और ये मूवी हिट हो सकती है, क्योंकि आसपास अभी तो कोई मूवी रिलीज़ नहीं हो रही। देखो अगर बात करें Chengiz की, जो कि बंगाली मूवी इसके साथ रिलीज़ हो रही है, देखो पहली बार कोई बंगाली मूवी हिंदी में रिलीज़ हो रही है, जीत की ये पहली मूवी है। नॉर्मली वो भी सलमान खान की तरह ईद पे ही अपनी मूवीज़ रिलीज़ करते हैं, बंगाल में उनकी मूवीज़ हिट भी होती हैं। देखो यहाँ पे नंबर्स का बहुत ज़्यादा गेम है। जो सलमान खान की मूवी है वो चार हज़ार के आसपास इंडियन स्क्रीन उसको मिली है और वो इतने बड़े नंबर पे रिलीज़ हो रही है। लेकिन वहीं देखा जाए अगर Chengiz का तो वो मतलब सिर्फ चार सौ साढ़े चार सौ स्क्रीन्स पे ही रिलीज़ हो रही है। तो अगर ये मूवी ना मतलब पचास लाख या एक करोड़ पहुंच जाती है तो मतलब बहुत ही बड़ी बात हो जाएगी इस मूवी के लिए, क्योंकि देखो बंगाल में तो ये हिट होगी होगी क्योंकि इस लेवल पे उन्होंने बनाई है। और अगर ये हिंदी सिनेमा में मतलब एक करोड़ तक भी पहुंच जाए, जो कि शायद ना पहुंचे, मतलब तीस लाख पचास लाख तक भी अगर ये पहुंचती है तो ठीक है, क्योंकि देखो भाई सलमान खान की मूवी के साथ एक तो वन टू वन आप रिलीज़ कर रहे हो, और दूसरी तरफ आपके पास स्क्रीन भी 400 या 450 ही है, तो उतना आपके पास मतलब होता है ना एक्सपोजर ही नहीं है कि आप उस लेवल तक पहुंच पाओ जहां पे सलमान खान की मूवी पहुंचेगी। क्योंकि देखो प्रेफरेंस तो पहले स्क्रीन्स की सलमान खान की मूवी को ही दी जाएगी। इन दोनों मूवीज़ का चढ़ना ना चढ़ना देखो इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा कि मूवीज़ का कंटेंट कैसा है। अगर Chengiz का कंटेंट काफ़ी अच्छा हुआ तो हो सकता है, देखो आजकल कुछ भी हो सकता है। साउथ भी बोलते हैं ना कि पहले इतना नॉर्थ में नहीं चलता था, उतनी मूवीज़ हिट नहीं होती थी, रिलीज़ भी नहीं की जाती थी, लेकिन साउथ की मूवी आई बाहुबली, उसने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें बदल के रख दी। उसके बाद पुष्पा आई, आर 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 आई, के जी एफ आई, इन सब ने मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ें चेंज कर दी। तो इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं होगी अगर Chengiz का कंटेंट अच्छा हुआ। देखो इसकी बोलते हैं ना कि एक तरह से प्रमोशन सलमान खान की मूवीज़ के साथ हो ही रही है। क्यों? क्योंकि हर कोई इसको कंपेयर करके दिखा रहा है कि सलमान खान की मूवी के साथ ये रिलीज़ हो रही है, अदरवाइज़ इसकी शायद कोई बात भी ना कर रहा होता। तो इसका फ़ायदा इसको मिलेगा। तो हो सकता है कि कहीं ना कहीं ये लाइफ टाइम कलेक्शन भी अगर 10 करोड़ भी पहुंच जाता है तो it will be like a miracle for that movie. लेकिन अगर सलमान खान की मूवी का ही कंटेंट अच्छा होता है तो इसको शायद ही कोई देखने जाए इतना हिंदी में। जिस मूवी का ये रीमेक है वो स्टोरी मैंने देखी है और वो स्टोरी अच्छी भी है, बस उसको एक तरह से अच्छा बनाना है आपको, और कहीं ना कहीं इसके ट्रेलर से ऐसा लग भी रहा है कि इसको अच्छा बनाया गया है। बाकी देखते हैं भाई, कल सुबह ही इसका शो देखूंगा और इसका रिव्यू भी करके आपको बताऊंगा। सो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो। अगर इस वीडियो में कुछ भी आपको अच्छा लगा है तो लाइक करो, वीडियो को शेयर करो। बाकी मिलते हैं कल सुबह kisi ka bhai kisi ki jaan के रिव्यू में। This is Rupam Sharma signing off. जय भोले।